नमस्कार आज मैं उत्तर प्रदेश के युगाओं खास तोर से उन प्रतियोगी छात्र छात्राओं से बात करना चाह रही हूं जिनों ने सूपर टेट 79,000 काप की परीक्षा दी आप सब तो जानते ही हैं कि हाल में परीक्षा के रिजल्ट आये और उस रिजल्ट से बहुत आकरोष, बहुत नाराज़गी हुई है क्योंकि मीडिया की रिपॉर्ट से छात्र छात्राओं की रिपॉर्ट से यह पता चल रहा है कि इस परीक्षा में बहुत बड़ा गोट आला हुआ है बहुत जादा प्रश्टाचार हुआ है देखे बहुत समय से जब से मैंने यूपी में काम करना शुरू किया जब से पिछला चुनाओ चला तब से मैं देख रही हूँ कि ऐसे तमाम परीक्षा जो यूपी में की जा रही है उनमें कहीं न कहीं चीटिंग के मामले निकलते हैं घोटाले निकलते हैं भरश्टाचार की बात उठती है और इसे बहुत दुख होता है आज जिन छात्राओं से मैं बात कर रही थी वे मुझे बता रही थी कि एक्जाम देने के लिए परीक्षा देने के लिए 200 किलो मीटर दूर गई हैं तीन तीन परीक्षा दिये हैं कभी सेलेक्ट भी हो गई हैं लेकिन बार-बार परिवर्तन आ रहा है बार-बार चीटिंग के मामले उठ रहे हैं कभी परीक्षा रद होती है कभी परीक्षा में जो अंक आते हैं उन पे कोई नई नियम कायम हो जाता है पहले cut-off point एक होता है उसके बाद परीक्षा को कर देने के बाद cut-off point बदला जाता है मैं दिल्ली मे में रहती हूं मैं तो सोच भी नहीं सकती कि एक परीक्षा आप दे रहे है और उसका रिजल्ट 1,5 साल बाद आ रहा है उसके रिजल्ट के आने में इतना समय लग रहा है क्यों लग रहा है इतना समय अगर कोई घोटाला कोई गड़वण नहीं है तो यह रिजल्ट पहले आ तो इस तरह कि तमाम इशूज हैं जो इन परीक्षाओं के इर्द इर्द उठने लगी हैं। एक सेंटर में इशू आ रहा हैं। तो उस सेंटर के लोगों को हमने गिरफतार कर लिया। लेकिन पूरी परीक्षा में कोई समस्या नहीं है। तो ये बार बार इशूज क्यों उठ रहे हैं। और लोगों को इतना दुख क्यों हो रहा है। इतने परिशान क्यों हैं इसमें जो नियम है वो बार बार बदलते क्यों रहते हैं तो मैं आप सब को कहना चालती हूं कि आज जिन बक्चों से मैंने बात की वो मुझे बता रहे थे कि कितना संख़श करके सिर्फ पढ़ाई नहीं उनके लिए ये जो इंतिहान है ये जो परी के जरिये पूरे परिवार के लिए आगे के लिए वो अपना अपनी लाइफ बना सकते हैं अपना फ्यूचर बना सकते हैं तो अगर हम एक साथ आवाज नहीं उठाएंगे अगर हम ये डिमांड नहीं करेंगे कोई परिवर्तन आए तो ये एक ऐसा सिलसिला बन जाएगा कि JUPA की सरकार। तो वैसे भी समझ रही है। कि चाहे कुछ भी हो जाए, कहीं घोटाला हो रहा है, ब्रश्टाचार हो रहा है, नहें आपको आवाज उठानी दे रहे हैं। कहने हैं कि कहीं-कहीं सरकार ऻिख्यापित कर रही है कि अगर आप आवाज उठाएंगे आपके मुकदमे किये जाएंगे तो या तो हम सब चुप बैट्स जाएंगे तो कभी कोई परिवर्तन नहीं आने वाद या हम आवाज उठाएं और हम सरकार से जवाब दे ही मांगे मुख्यमंत्री जी बताएं कि वो जिम्मेदारी ले रहे हैं कि नहीं ले रहे ठोस कारवाई होनी चाहिए पूरी तरह से पारदर्शता के साथ कारवाई होनी चाहिए जो कारवाई होनी चाहिए वो तै करें लेकिन ये सिर्फ आपका भवेश्य नहीं है ये पूरे प्रदेश का भविश्य है एक पूरे जेनरेशन का भविश्य है और उस प्रदेश की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री जी की है मुख्यमंत्री जी ये आपके भी बच्चे हैं हमारे हैं आपके हैं और हम सब को एकठे एक सकारात्मक तरीके से इनके लिए एक solution ढूलना पड़ेगा और ये कोई राजनीती की बात नहीं है ये बहुत स्पश्ट बात है एक generation के भविश्य का सवाल है उस सवाल को हम उठा रहे हैं हम सब जिम्मेदारी लें और आप जिम्मेदारी लें कि ये आपकी सरकार में ये सब हो रहा है पारदर्शिता से जो भी कारवाही करने हैं आप करवाईए चाहे इंतिहान को रद कराने की कारवाही हो चाहे पूरी तरह से जाच कराने की कारवाही हो और इससे बढ़कर सबसे जरूरे जिससे मुझे सबसे ज़्यादा दुख हुआ कि इन चात्र चात्राओं का ये जो प्रतियोगी चात्र चात्राएं हैं इनकी सुनवाई भी नहीं हो रही है आप इनकी आवाज दबाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? दमन से कुछ नहीं होगा, ये युवा है, युवा आवाज उठाता है, उसका स्वभाव होता है, स्वभाव को दबाने की कोशिश कोई भी करें, तो कोई सफल नहीं हो सकत्राएं और एक देश, एक प्रदेश अगर आगे बढ़ेगा, अगर विक्सित होगा, तो बहुत जरूरी है कि आप युवाओं की आवाज सुनें, कि उनकी समस्याओं को सुलजाएं, और इस तरह की नीती नहीं होनी चाहिए, कि भर्तियों में धांदली हो, परिक्षाओं में दाले हो, ये कोई आम चीज नहीं है, हमें सुईकाल नहीं करना चाहिए, कि इसी तरह से चीजे होती है, हमें बदलाव लाना है, और बदलाव लाने के लिए हम सब को एक अठे काम करना पड़े हैं, तो मैं आप सब से कहना चाहती हूँ, युवाओं से कहना चाहती हूँ, खास तोर से जिनोंने इंतिहान दिया उनसे कहना चाहती हूं कि मैं आपके साथ खड़ी हूँ, मैं आपकी आवाज उठाऊंगी, इसमें राजनेतिय की कोई बात नहीं है, मैं चाहती हूं कि आपकी आवाज उठे, आप हमारा भविश्य है, यूपी के भविश्य है और हम हेंगे आपकी लड़ाएं